खबर है 2 जुलाई की, जहां Hathras में एक सत्संग हो रहा था और उस सत्संग में भगदड़ मची और फिर 100 से ज्यादा लोग मारे गए, कई लोग के घायल होने की भी खबर आई। और इस सत्संग को लेकर के काफी सारे सवाल पब्लिक के मन में है, जनता के मन में है और प्रशासन के ऊपर कई आरोप भी लग रहे हैं। और ऐसे में इसी बीच ABPLIVE की जो टीम है वो ग्राउंड जीरो पर यानी Hathras पहुंची और हम उनसे आज जानेंगे कि उन्होंने ग्राउंड जीरो पर क्या देखा। तो हमारे साथ मौजूद है आज किसलय और सृष्टि, जो कि Hathras पहुंचे थे। आ, सबसे पहला सवाल किसलय आपके लिए कि आप जब ग्राउंड जीरो पर गए तो क्या देखा आपने? सृष्टि आप भी बताइए।
सृष्टि।
आशीष, सबसे पहले तो मैं ये बोलूँगी कि जिस दिन हुआ दो जुलाई को इंसिडेंट, उससे अगले दिन हम तीन जुलाई को हम सुबह सबसे पहले जो Hathras का जिला अस्पताल है वहाँ पर पहुँचे।
जी। हम्म।
हॉस्पिटल क्योंकि वहाँ पे CM Yogi का विजिट भी होना था उस दिन, तो मैं ये तो कहूँगी सबसे पहले कि प्रशासन बहुत एक्टिव था, वो साफ पता चल रहा था देखकर, क्योंकि जब इतना बड़ा कोई हादसा होता है और उसके बाद जब खुद मुख्यमंत्री उसका जायज़ा लेने पहुंचते हैं तो जाहिर सी बात है कि प्रशासन पूरा अपने एक्टिव फॉर्म में होता है।
हम्म।
तो वो साफ-साफ नज़र आ रहा था कि व्यवस्था को कितनी स्पीड से बनाया जा रहा था वहाँ पर। लेकिन जब आप ग्राउंड पे जाते हो तो जो पिक्चर आपको दिखाई देती है, दिखाई जाती है, उसके अलावा आपको एक पिक्चर दिखती है और वो कहीं ना कहीं वो पिक्चर क्लियरली नज़र आ रही थी जब आप ग्राउंड पे थे कि ऊपर से लीपापोती तो की जा रही थी, लेकिन ग्राउंड पे जो लोगों के ऊपर बीता और उसके लिए जो जिम्मेदारियां हैं उन पे कहीं ना कहीं फोकस नहीं था, क्योंकि इतनी संख्या में लोगों की मौत हुई।
हम्म। हम्म।
पहले तो मैं बता दूं कि ऑफिशियल डेटा से वहाँ के लोग क्लेम कर रहे हैं कि पचास से साठ परसेंट ज़्यादा मौतें हुई हैं। हम इसको वो नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये कोई बीस
मतलब हमारे पास ऑफिशियल आंकड़ा 120 121 आसपास आया, लेकिन इससे ज्यादा लोगों की मौत हुई है।
बिल्कुल, लोगों के हिसाब से वहाँ दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ कितना भी नंबर हो सकता है, पर लेकिन जाहिर सी बात है हम रिस्पॉन्सिबल मीडिया हैं, हम क्लेम नहीं कर सकते हैं कुछ भी, लेकिन मैं आपको वो बता रही हूँ जो वहाँ पे चश्मदीदों ने हमें बताया।
हम्म। हम्म।
उसके बाद हम घटनास्थल पर भी पहुँचे और वहाँ के लोगों ने सबसे पहले तो यही बात बताई कि जो उस मोमेंट में जो प्रशासन की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वो बहुत देर से काम शुरू हुआ।
हम्म।
अगर शायद समय रहते वहाँ पर लोगों को सुविधा मिलती तो बहुत सारी जानें बचाई जा सकती थी। जैसे लोगों ने बताया कि वहाँ पे ऑक्सीजन से सबसे ज़्यादा लोग सफ़र कर रहे थे जो क्रिटिकल कंडीशन में थे, लेकिन क्योंकि हॉस्पिटल्स दूर थे और जो ट्रॉमा सेंटर नज़दीक में था वहाँ पर ना तो कोई ऑक्सीजन प्लांट था जो कोविड के टाइम पर भी वो किया गया था कि सैंक्शन किया गया था, पर लेकिन वो वहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं था, ऑक्सीजन सिलेंडर्स नहीं थे।
हम्म। हालत थी वैसे ही। हम्म।
लेकिन ये लोग ज़रूर दावा कर रहे थे कि अगर उस समय पर सुविधाएं मिलती या जो करंटली सिचुएशन हुई वहाँ पर फायर ब्रिगेड की कोई गाड़ी नहीं थी।
हम्म।
जब आप इतना बड़ा कोई इवेंट कराते हो तो आप उसके हिसाब से अपना जो है बंदोबस्त रखते हो, और वहाँ पर ना पुलिस फोर्स इतनी जितनी तादाद में लोग थे उसके कंपैरिजन में नहीं थे।
बंदोबस्त रखते हो।
तो बहुत सारी लापरवाही की पिक्चर बहुत क्लियर थी और जो लोगों ने देखा वो कितना भयानक था ये शब्दों में बताना बहुत मुश्किल है।
माहौल की बात आप कर रही हैं आशी, तो जैसे हम लोग पहुँचे हैं अगले दिन, तो वहाँ जाने के मतलब जाते हैं ऐसा लग रहा था कि बहुत कुछ बड़ा हुआ है।
हाँ। हम्म।
मौसम, आसमान में काले बादल छाए हुए थे, मनहूसियत फैली हुई थी, हॉस्पिटल के बाहर लोगों का हुजूम उमड़ा पड़ा था, लोग फ्लाईओवर पे खड़े होकर नीचे देख रहे थे, हॉस्पिटल के अंदर झाँक रहे थे कि क्या हो रहा है, कुछ दिख जाए।
हम्म।
चूँकि हॉस्पिटल में पुलिस का पहरा था, अंदर आपको जाने की अनुमति नहीं थी, तो अस्पताल के बाहर लंबी कतार लगी है, भीड़ लगी हुई है, कोई गुस्से में है कि अरे ऐसा कैसे हो गया। सोचिए ना कि Hathras वो इलाका, उसके आसपास जो है Hathras और आसपास के इलाका कुल मिलाकर डेढ़ सौ लोग, ऑफिशियल आंकड़ा जो बता रहा हूँ, डेढ़ सौ लोगों की अगर जान गई है तो शहर का माहौल क्या होगा।
बिल्कुल। क्या हो सकता है, बिल्कुल।
हम्म।
साथ ही साथ मतलब जब बाबा का सत्संग चल रहा था तो उस वक्त के कुछ फुटेजेस, कुछ वीडियोस सोशल मीडिया पर आए थे जहां पर बाबा का जो पंडाल है काफी भव्य तरीके से रखा गया था। मतलब देखने से ये बात का अंदाजा लग रहा था कि काफी ग्रैंड सत्संग था। और फिर कट टू अगले दिन जब आप लोगों ने फीड भेजी, उस ग्राउंड से रिपोर्टिंग की जहां पर ये भगदड़ मची थी, वहां पे पंडाल का कोई नामो निशान नहीं था।
हम्म।
ऐसा कैसे हो गया?
देखिए, पंडाल तो बना हुआ था, एक बड़ा सा गेट दिख रहा था, पीछे जो है एक मंडप था कि जहाँ पे लग रहा था कि हाँ यहाँ पर प्रवचन चल रहा होगा, तो दिख रहा था कि हाँ यहाँ पे कुछ हुआ है।
हम्म। हम्म।
और जैसा बता रहे कि बिल्कुल वाकई में ग्रैंड तैयारी थी, जो आयोजक थे कार्यक्रम के वो पिछले दस बारह दिन से इसकी तैयारी कर रहे थे और बड़ा प्लान था इन लोगों का, करीब ढाई लाख लोगों की भीड़ इकट्ठा हुई थी।
कर रहे थे, हाँ। हम्म।
हालांकि अनुमति पचास हज़ार लोगों की मिली थी, उसके हिसाब से करीब पाँच से छः हज़ार पुलिस वाले की वहाँ पे तैनाती होनी चाहिए।
हाँ।
लेकिन अफसोस की बात है कि सौ से हज़ार के बीच में कोई सौ कह रहा है, सबसे बड़ी बात कोई सौ भी कह रहा है, तो लेकिन मैं ये मांग चल रहा हूँ हज़ार पुलिसकर्मी भी वहाँ पर हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। सौ भी कोई कम बड़ा आंकड़ा नहीं है, ये भी काफी बड़ा आंकड़ा है।
हाँ हाँ, अगर हज़ार भी हो तो वो भी बड़ा आंकड़ा नहीं है।
हम्म, हाँ।
एक आदमी पर देखिए दस हज़ार लोगों पे एक पुलिस वाला कैसे व्यवस्था संभलेगी।
कैसे व्यवस्था हो सकती है?
हम्म।
बिल्कुल। सृष्टि, आपने वहां पर मतलब लोगों से बातचीत की, उन, उनके परिजनों से बातचीत की जो अब इस दुनिया में नहीं है, क्या लगा आपको उनसे बात करके, क्या था उनका रिस्पॉन्स?
हम्म। आशीष, जब हम वहाँ पे गए तो हमें पता चला कि एक वहाँ पे शंग शंगाव करके एक गांव है। तो जब हम वहाँ पे गए, एग्जैक्टली मुझे नाम नहीं याद है गांव का, तो जब हम वहाँ गए तो उस गांव के मुश्किल से तीस मीटर की दूरी पर दो परिवार थे जिन्होंने अपनों को खोया।
हम्म।
और हैरानी की बात है कि एक परिवार से एक सदस्य और एक परिवार के तीन सदस्य, एक ही परिवार के तीन सदस्य अब इस दुनिया में नहीं है और इस भगदड़ का शिकार हुए। और आप देखिए कि जो वो तीन लोग हैं उनमें से एक दादी, एक बहू और एक बेटी, तीन जनरेशन।
हम्म। तीन जनरेशन,
उस शख्स की क्या हालत होगी ये आप सब लोग खुद इमेजिन कर सकते हैं। वो रिपोर्ट भी हम ABPLIVE पर जल्द शेयर करेंगे।
बिल्कुल।
जब उनसे बातचीत की, जब तक हम पहुँचे सब अंतिम संस्कार, सब सारे संस्कार पूरे हो चुके थे। लेकिन वहाँ का माहौल, जैसा किसने ने कहा कि जो मनहूसियत थी ना हवा में, जो वो साफ आप फील कर सकते हो, आप महसूस कर सकते हो।
उस टाइम जब हमने उस परिवार से बातचीत की तो वो शख्स कैमरा पर फूट फूट के रो रहा था, कह रहा था कि मेरा सब कुछ चला गया, मेरा सब बर्बाद हो गया। आप सोचें किसी भी शख्स की ज़िंदगी में सबसे इम्पोर्टेंट तीन महिलाएं होती हैं, उसकी बेटी, उसकी पत्नी और उसकी माँ।
हम्म।
एक ही झटके में आप अपना पूरा ज़िंदगी जिसे आप कह सकते हैं कि संसार उजड़ गया आपका।
संसार उजड़ गया।
तो वो बहुत खौफनाक था। और बातचीत करना, ऐसे में हम भी मीडिया से हैं, हम लोगों का काम है कि हम इस तरह की जगहों पर जाएं, लोगों से बातचीत करें, जो सच है उसको ढूंढने की कोशिश करें, लोगों की पीड़ा बाकी लोगों तक पहुंचाएं। लेकिन वो टाइम कितना सेंसिटिव होता है हमारे लिए भी, वो नहीं बयां कर सकते हैं हम।
हम्म।
उस टाइम मेरी भी आंखें भर आई थी, क्योंकि उस टाइम आप जो सुनते हो, आपने भले ही ना देखा हो, लेकिन आप उस पूरे पिक्चर को इमेजिन कर लेते हो कि क्या हुआ होगा। और सबसे हैरानी की बात ये थी कि तीन शव परिवार को तीन अलग-अलग जिला अस्पतालों से मिले, एक Hathras में, एक एटा में, एक अलीगढ़ में। पाँच छः घंटे तक उन्हें ये नहीं पता था कि उनके परिवार के सदस्य जिंदा हैं कि नहीं हैं। पाँच घंटे बाद उन्हें पता चला कि उनकी मदर की डेथ हो गई है। उसके दो घंटे बाद पता चला कि उनकी पत्नी की डेथ हो गई है। पत्नी का शव लेने गए तो पता चला कि बेटी की भी डेथ हो गई है। तो जब बातचीत की हमने, तो जब उन्होंने ये सब बताया तो लगा कि ये तो सोचे एक परिवार, एक सौ इक्कीस लोग अगर ऑफिशियल डेटा है, उस हिसाब से आप सोचिए कि कितने परिवार उजड़ गए हैं।
आप दोनों जब वहां पर मौजूद थे, जाहिर सी बात है कि आपने बताया कि वहां का माहौल ही काफी ज्यादा मनहूस हो गया था। आप लोगों ने कैसे फिर खुद को संभाला, कैसे वहां पर रिपोर्टिंग की? क्योंकि जाहिर सी बात है आप भी इंसान हैं, दुख तकलीफ आपको भी होती है लोगों की पीड़ा को देख करके, तो कैसे आप काम कर रहे थे?
आशीष, जब आप ग्राउंड ज़ीरो पर जाएंगी ना तो वहाँ का माहौल मतलब बिल्कुल ही अजीबो-गरीब था। वहाँ चप्पलें बिखरी पड़ी थी, कपड़े फटे गिरे पड़े थे, पैरों के निशान थे, देख के लग रहा था कि ये आ, इनके आखिरी पाँव के निशान हैं।
हम्म। निशान है।
वो ज़मीन देख के लग रहा था कि यहीं पे ये लोग मरे हैं, कितनी तड़प हुई होगी, कैसे सांसों के लिए जद्दोजहद कर रहे होंगे कि कहीं से सांस ले लें, लेकिन ऊपर से भीड़ है उनके ऊपर चढ़ी हुई है। तो दिख रहा था कितने तड़पे होंगे। तो उस समय जो है रिपोर्टिंग करना बड़ा टफ था, लेकिन पत्रकारिता की ट्रेनिंग में आपको यही सिखाया जाता है कि ऐसे टफ सिचुएशन में कैसे मजबूत बनना है और कैसे खबरें लोगों तक पहुंचानी है।
बिल्कुल।
तो हम लोग ज़रूर थोड़े से विचलित भी हो रहे थे इन सब विजुअल्स को देख के, लेकिन फिर भी ये हमारी जिम्मेदारी थी और एक कहिए तो ट्रेनिंग भी मिली हमें, तो हमने कोशिश की कि भाई ईमानदारी से सब कुछ दिखाएं और खबर बताएं, तो उसके लिए करना पड़ा।
आप लोगों ने क्या बाबा के जो अ, सेवक थे उन लोगों से आप लोगों ने बात करी, आप लोगों ने जानने की कोशिश की कि एक्चुअली वहां पर क्या हुआ था, किसकी गलती है?
देखो आशी, वहाँ पे जो सेवादार एक्चुअली थे वो तो वहाँ पे जाहिर सी बातें नहीं थे, क्योंकि जो लोकलाइट्स हैं उनका गुस्सा, अगर मतलब आप जब हमने भी उनसे बातचीत की ना तो पीक पर उनका गुस्सा तो और जाहिर सी बात है होगा भी।
हम्म। हम्म। जाहिर सी बात है।
तो जब लोगों से मैंने बातचीत की तो वहाँ के लोकलाइट्स ने बताया कि तुरंत प्रशासन एक्टिव नहीं हो गया था। आप सोचिए कि जैसे किसले ने बताया कि दस हज़ार पर लोगों पर एक पुलिस वाला वहाँ पर था, तो एकदम से प्रशासन एक्शन में नहीं आया।
हम्म।
वहाँ के स्थानीय लोगों ने मुझे बताया कि मैंने अपनी मतलब कोई बता रहा है कि मैंने सौ शव अपने हाथों से उठाए, कोई बता रहा है मैंने डेढ़ सौ शव अपने हाथों से उठाए, कोई बता रहा है कि दो दो महीने के बच्चों को अमर कराने के लिए बाबा के पास लेकर आए थे, उनके शव हमने अपने हाथों से उठाए। तो वहाँ के जो लोकलाइट्स है ना, उन्होंने जो देखा और बताया, वो सबसे पहले तो कारण जो आप मतलब कह रहे हैं कि क्यों भगदड़ मची, सबसे पहले तो वही है जो अभी तक मीडिया में चलता आ रहा है। कारण सबसे बड़ा तो यही है कि लोग बाबा के, जहाँ से बाबा गुजरे अपनी गाड़ी से, उस मिट्टी को पवित्र बता दे हैं लोग ना, जैसे सबका बिलीफ है, आस्था है, अब जो जिसमें मान ले, तो उस मिट्टी को उठाने के लिए लोग दौड़े।
हम्म।
और सबसे आप चकित रह जाएंगे जानकर कि जिस पंडाल में, जो पंडाल जहाँ बाबा थे, जिसकी तस्वीरें हम सब देख रहे हैं, उस पंडाल में तो इतना हादसा हुआ ही नहीं जितना जो अथॉरिटेटिव स्पेस था ही नहीं, वहां पर लोग मौजूद थे।
हम्म।
एक तरफ पंडाल है, बीच में सड़क जा रही है, जो रास्ता Hathras से एटा की तरफ जाता है, उस रास्ते के इस तरफ खेत हैं और बाबा की निकलेंगे बाबा इस रास्ते से, इस उम्मीद में सैकड़ों लोग इस खेत में खड़े हुए थे।
हम्म। हम्म।
और जब खेत बारिश होती है तो खेतों की जो मिट्टी होती है वो एकदम गीली होके मस्त हो जाती है कि आप पैर रखेंगे तो पैर एकदम अंदर धंस जाएगा।
हम्म। गीली हो जाती है। हम्म। अंदर चला जाएगा।
और जब बाबा वहां से गुजरे तो उस तरफ के लोगों की भीड़ जो है आगे बढ़ी बड़ी आ, वो मिट्टी उठाने के लिए। और वहाँ के लोग ये बता रहे थे कि जो आदमी नीचे झुका वो ऊपर नहीं उठता। और वही हुआ कि उसके बाद बहुत सारे लोग एक साथ आए और एक दूसरे को रौंदते हुए आगे गए और मिट्टी, गीली मिट्टी की वजह से पैर धंसा लोगों का और इतना बड़ा हादसा हुआ।
खबरें मीडिया में ये भी आ रही है कि बाबा के जो सेवक थे उन्होंने जो घायल लोग, मृत लोग हैं, उनके जो बिलोंगिंग्स थे, उनके सामान, चप्पल, कपड़े, उनको छुपाने की कोशिश की थी ताकि मृतकों की संख्या और वहां पर सत्संग में पहुंचे लोगों की संख्या जाहिर ना हो सके प्रशासन को, ऐसा।
ये आप सही कह रही हैं, जो जो बता रही हैं सृष्टि, सड़क का जो आगे वाला हिस्सा था, जो खेत है, तो वहाँ पर पुलिस ने उसको क्राइम सीन मानते हुए उसको बैरिकेटिंग कर दी है येलो पट्टी से।
जी।
उसको क्राइम सीन इसलिए माना गया है कि जो सेवादार थे वहाँ पे, तो उन्होंने क्या किया कि ये चीज़ें मीडिया में ना आए, तो जो लोग के चप्पल थे, जो पर्स था, जो उनकी आखिरी निशानी थी, तो उसको उठा उठा के फेंकने लग गए इधर उधर कि भाई ये इधर उधर हो जाए, जिससे कि पता ना चले कितना बड़ा हादसा हुआ है।
हम्म।
तो एक बड़ी गलती सेवादारों की थी, जो आयोजक मंडल के जो लोग थे उनकी बड़ी गलती थी, तो इसको छिपाने की उन्होंने कोशिश की है और इस बात से वहाँ के स्थानीय लोगों में गुस्सा भी है।
बाबा के ऊपर एफआईआर नहीं हुआ है और ये आज के डेट में सबसे बड़ा सवाल भी बन रहा है कि क्यों?
देखिए, बाबा का नाम एफआईआर में नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उनको क्लीन चिट मिल गई है या फिर मीडिया की तरफ से उनके ऊपर कोई आरोप ना लगाया जाए।
हम्म।
अगर आप देखेंगी तो इतना तय है कि बाबा ने लापरवाही की है। बाबा देखिए ये बड़े मतलब इनकी लाइफ बड़ी लग्जरियस लाइफ रही है।
हम्म।
इनके लिए बाकायदा सोचिए कि जहाँ पे उनका पंडाल था, लोग कैसे पैदल जाते हैं वहाँ, लेकिन बाबा के लिए उस खेत में आ, सड़क बनाई गई थी।
हम्म।
आ, कच्ची सॉरी कच्चा रास्ता था, उस पर ईंट रख रख के ऐसा खरंचा टाइप का बनाया कि बाबा वहाँ से आराम से अपने सिंहासन में पहुँच जाए।
हम्म।
और जहाँ उनका सत्संग चल रहा था वहाँ उनके लिए एक, एक या दो घंटे उनको वहाँ पे सत्संग करना है, प्रवचन देना है, लेकिन वहाँ टाइल्स से बाकायदा उनके लिए एक वॉशरूम बनाया गया था कि बाबा आएंगे तो यहाँ बाथरूम में जाएंगे, वहाँ किसी और जाने की अनुमति नहीं थी।
पहुँच सके। हम्म हम्म।
तो बाबा की लाइफ ऐसी थी। तो बाबा बाकायदा वहाँ से अपना गाड़ी से वहाँ पहुँचते हैं, एक दो घंटे सत्संग करते हैं, फिर गाड़ी से निकल जाते हैं। सबसे बड़ी बात, बाबा खुद ही दावा करते हैं कि मेरे जो हैं फॉलोअर्स लाखों की संख्या में, दो लाख, तीन लाख, चार लाख अन्य राज्यों में हैं, यूपी ही नहीं, यूपी के अगल बगल जो भी हरियाणा, राजस्थान, सब जगह से हैं।
हम्म। राजस्थान वगैरह तक भी है, हाँ।
तो बाबा आप जानते हैं कि भाई आपके फॉलोअर्स इतनी बड़ी संख्या में हैं, आप ये भी जानते हैं कि आपकी चरणों की धूल पाने के लिए लोग जो हैं बेताब रहते हैं और पीछे आपके चलते हैं जाते हैं। और जब आप वहाँ गए, आपने देखा कि इतनी बड़ी संख्या में लोग पहुँचे हैं, उसके बाद भी आप अपने काफिले से निकलते गए बड़े आराम से। आपने एक बार भी नहीं सोचा कि हम जाएंगे, इतनी संख्या में लोग हमारे हम आ, आ, धूल उठाने के लिए दौड़ेगी तो क्या हालत बनेंगे। तो साफ दिख रहा है कि आपने लापरवाही की है। आप रुक जाते, पैदल निकल जाते, पीछे से निकल जाते, या लोगों से कह देते कि भाई अभी नहीं, हम अपने आयोजक मंडल से बोल दे रहे हैं कि हम जा रहे हैं, ये धूल इकट्ठा करके एक जगह काउंटर बना देंगे, वहाँ रखा रहेगा, आप वहाँ से जाकर आराम से लाइन लगी और धूल ले लीजिए, हमारी गाड़ी के पीछे मत आइए।
एक फुटेज हाँ।
इतना ही तो करना था, मन से बोलना ही था, लेकिन आप क्यों नहीं बोले, आप क्यों अपनी गाड़ी से लेकर चले गए?
किस लिए एक दावा है बाबा के जो वकील है डॉक्टर एपी सिंह, उनका कि बाबा का जो अ, काफिला था, बाबा बेसिकली इस भगदड़ मचने के काफी पहले ही सत्संग पंडाल छोड़ करके निकल चुके थे।
हम्म, हम्म, हम्म,
लेकिन अभी एक सीसीटीवी फुटेज सामने आ रही है जिसमें ये देखा जा रहा है, फिलहाल अभी इसकी पुष्टि खैर नहीं हुई है, लेकिन इस सीसीटीवी फुटेज में ये देखा जा रहा है कि भगदड़ मची है और इसी भगदड़ के बीच में बाबा का काफिला निकला है वहां से, जो बाबा के इस दावे को झूठी अ, साबित कर रही है।
हम्म, हम्म। सीसीटीवी फुटेज तो ठीक है, वहाँ एक बच, एक एक बच्चा जो है, एक एक आदमी जो है Hathras में, सब यही कह रहा है कि बाबा के चरणों की धूल लेने के लोग उनके पीछे दौड़े हैं, उनके काफिले के पीछे, और यह हादसा हुआ है।
हम्म।
तो बाबा जो भी कहें, सीसीटीवी फुटेज आप कह रहे हैं ठीक है, सबूत के तौर पे आ गया।
हम्म। बिल्कुल।
तो जितने लोग हैं ना, मतलब हजारों लाखों लोगों की गवाही ये चीख चीख कर कह रही है कि बाबा ने लापरवाही की है। बाबा दोषी हैं कि नहीं, हमारा काम ये नहीं है कि हम उनके ऊपर दोष सिद्ध कर दें, लेकिन हाँ, हमें जो है वहाँ पर लापरवाही बाबा की दिख रही है लोगों से बातचीत करने में, रिपोर्टिंग के दौरान।
हाँ। अच्छा सृष्टि, आप मुझे ये बताइए कि जब आपने वहां पर अ, लोगों से बात की तो क्या अभी भी बाबा को लेकर के वो विश्वास, वो श्रद्धा लोगों के अंदर मौजूद है जो इस घटना से पहले थी?
देखिए आशी, बहुत ये इंटरेस्टिंग बात है, मतलब इंटरेस्टिंग मैं इसलिए कह रही हूँ कि हैरान थे हम वहाँ पे।
हम्म।
ज़्यादातर लोग, इसमें कोई डाउट नहीं है कि बाबा पे बहुत गुस्से में है, बहुत आक्रोशित हैं, गुस्सा है जो कि होना भी चाहिए।
हम्म।
लेकिन जब मैं और किसले उस गांव की मैं आपको बात बता रही थी, तो जिस तीस मीटर के एरिया में वो दो परिवार हैं, तो एक परिवार जिसने तीन अपने घर के लोग खो दिए, तो जाहिर सी बात है उस सिचुएशन में था, वो बिल्कुल कह रहे थे कि नहीं हम बाबा के फॉलोअर नहीं हैं, ये वो विश्वास उठ गया।
हम्म। विश्वास उठ गया उनका। हम्म।
और एक दादी मुझे हॉस्पिटल में मिली थी, उनकी पंद्रह सोलह साल की नाती मिसिंग है। वो अपनी नाते को लेकर, नाती उनको लेकर आई थी कि दादी को दर्शन करा लाऊं, मिला लाऊं या जो भी है, वो मिसिंग है।
हम्म। हम्म।
उनको अपने ना परिवार में किसी का नंबर याद है ना कुछ याद है। और वो जब हम वहाँ पहुँचे तो वो पिछले इक्कीस घंटों से अपनी खोई हुई नाती को ढूंढ रही थी। तो जब मैंने उनसे पूछा कि आप क्यों बाबा को फॉलो करती हैं, क्या देखती हैं आप, तो उन्होंने ये कहा कि अब मिल गया दंड फॉलो करने का। तो उन लोगों में नाराज़गी है। लेकिन मुझे हैरानी तब हुई जब किसले ने उस परिवार से सवाल किए जिसने उसी गांव में एक अपनी माता को खोया था, और वहाँ वो लोग कह रहे थे कि नहीं बाबा की क्या गलती है, बाबा तो रास्ता दिखाते हैं। मतलब हैरानी थी कि वहाँ खड़े लोगों को अभी विश्वास था और लोग वहाँ पर ये मान रहे थे कि नहीं।
अब भी विश्वास है।
पर लेकिन हाँ, ये मोटे-मोटे तौर पर ये कह सकते हैं कि वहाँ पर ये एक आध परिवार ही उस समय वहाँ पर था जो समर्थन कर रहा था बाबा का, लेकिन मैक्सिमम लोगों के अंदर बाबा को लेकर गुस्सा है, लापरवाही है। और जैसा कि उसने ने कहा कि लाखों लोग वहाँ चिल्ला चिल्ला के बता रहे हैं कि बाबा के तरफ से लापरवाही हुई है।
हम्म। कुल मिलाकर के बात यही है कि लापरवाही तो हुई, जहां पर इतने ज्यादा संख्या में लोग उमड़े इनके सत्संग के लिए, परमिशन खैर इनके पास नहीं थी और काफी सारी चीजें भी थी जो इन्हें अपने सत्संग के पंडाल में, अ, एहतियात बरतनी थी, जैसे कि एम्बुलेंस होना चाहिए, एक मेडिकल की सुविधा होनी चाहिए, अ, वेंटिलेशन प्रॉपर होना चाहिए, जो कि हमें नहीं देखने को मिला।
बिल्कुल।
तो कुल मिलाकर के जिम्मेदारी तो है यहाँ पर बाबा के सेवकों की, बाबा की। लेकिन अब वही देखने वाली बात होगी किसले और सृष्टि की आगे अब क्या होता है। लेकिन एक चीज मैं अपने व्यूअर्स को बताना चाहती हूँ कि खबर चाहे जो भी हो, हमारे टीम, हमारे जो Reporters हैं ग्राउंड जीरो, जीरो से लगातार आपको अपडेटेड रखेंगे और ऐसे ही तमाम बड़े अपडेटेड वीडियोस से, खबरों से अपडेटेड रहने के लिए आपको ABPLIVE को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना होगा। मैं थी आपके साथ आशीष सिंह आनंद।